Hello everyone, I am Savita Gupta, a language instructor. Welcome in Learn with Savita. Grammar के इस सीरीज़ में आज हम आपके पास जो वीडियो लेके आए हैं वो voice से संबंधित है। तो voice क्या है? हमारे सेंटेंस बोलने का जो तरीका है वो voice कहलाता है और ये दो तरह का होता है, Active Voice और Passive Voice. तो voice तक जाने के पहले हमें ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि किस तरह के वर्ब voice में यूज़ होते हैं। तो चलते हैं हम थोड़ा voice की ओर, सॉरी वर्ब की ओर। तो वर्ब दो तरह के होते हैं, ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। ये ट्रांजिटिव वर्ब है और ये इंट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है। तो ट्रांजिटिव वर्ब क्या होता है? ट्रांजिटिव वर्ब वो होता है जिसे सेंटेंस में अपने सेंस को पूरा करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है। ऑब्जेक्ट अगर नहीं है तो इसका सेंस पूरा नहीं होता है, ठीक है। इस चीज़ के बारे में डिटेल हम अगले वीडियो में बताएंगे, अभी आप इतना समझते चलिए। दो दूसरा जो इंट्रांजिटिव वर्ब है, it doesn't require any object to complete its sense. अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए उसको आ, किसी भी ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर हम आ, आ, ये देखें, ट्रांजिटिव वर्ब देखें तो एग्जाम्पल अगर हम देखें कि जॉन रीड्स, एक सेंटेंस लिखा जिसमें जॉन सब्जेक्ट है, रीड्स क्या है, वर्ब है, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम बोलते हैं तो तुरंत दिमाग में एक क्वेश्चन उठता है कि जॉन पढ़ता है तो क्या पढ़ता है, है ना। ये क्या का जवाब मिले बिना सेंटेंस का सेंस जो है, जो अर्थ है, वो कंप्लीट नहीं होता है। तो हम एक वर्ड इसमें ऐड करते हैं, जॉन रीड्स अ बुक। तो बुक क्या है? बुक ऑब्जेक्ट है, किसका? रीड्स का। तो इस तरह से रीड्स जो है हमारा वो क्या है, एक ट्रांजिटिव वर्ब है। जबकि इंट्रांजिटिव हम देखें कि John is sleeping, that's all, sentence complete हो गया। स्लीपिंग, स्लिप एक इंट्रांजिटिव वर्ब है। इस सेंटेंस को पूरा करने के लिए आ, किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं होता है। तो ये दो तरीके होते हैं, एक ट्रांजिटिव वर्ब होता है और एक इंट्रांजिटिव वर्ब होता है। ट्रांजिटिव वर्ब को चाहिए होता है एक ऑब्जेक्ट, और जिस वर्ब को ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है वही वर्ब voice बनाते हैं, यानी कि वो या तो Active Voice में होते हैं या Passive Voice में होते हैं, ठीक। तो Active voice क्या है? देखिए, the verb is said to be in active voice when subject in a sentence is active. ठीक है, तो Active Voice क्या है कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्ट ज़रूर चाहिए होता है, तो Active Voice क्या होता है कि सेंटेंस में सब्जेक्ट है, वर्ब है और ऑब्जेक्ट है, लेकिन जो सब्जेक्ट है वो डोमिनेंट रहता है। मैंने किया, सब्जेक्ट ने किया, ये भाव मेन रहता है। जैसे कि टीचर ने अगर क्वेश्चन किया है और बच्चे ने जवाब दिया है तो हम कहेंगे स्टूडेंट्स गेव एन आंसर, है ना। यहाँ स्टूडेंट इंपॉर्टेंट है, किसी और ने आंसर नहीं दिया है, स्टूडेंट्स ने आंसर दिया है। अब आते हैं हम Passive Voice पर। The form of the verb which shows the importance of action rather than the subject is said to be in passive voice. तो वर्ब का वो फॉर्म जिसमें सब्जेक्ट को इतना इम्पोर्टेंस नहीं होता है, बल्कि काम क्या किया गया है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, तो वो Passive Voice में कहलाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, ऊपर जो क्वेश्चन स्टूडेंट्स के से किया गया था, यही क्वेश्चन अगर किसी ऑडियंस से किया जाता, ठीक है, तो जो आंसर आता उसके लिए हम कहा, हम कहते हैं एन आंसर वॉज गिवन, है ना, जवाब मिला। जवाब किसने दिया ये ज़रूरी नहीं है, यानी कि subject is not important but the action is important. जवाब का मिलना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, तो ये कहलाता है हमारा Passive Voice. ठीक है, then प्रश्न उठता उठता ये है when passive voice is used, कि Passive Voice जो है ये कब यूज़ होता है। ठीक है, तो आ, कब यूज़ होता है हम एक एक करके देखेंगे। ये थोड़ा सा समझते चलिए, बहुत ज़रूरी है। In day to day life normally we use active voice. In day to day life normally we use active voice, है ना। हम अपने दैनिक जीवन में Active Voice का ही यूज़ करते हैं। मैंने किया, उसने किया, ये उस, वो पास हो गया, वो चला गया, है ना, इस तरह की बातें हम करते हैं। But passive voice is used, लेकिन Passive Voice का प्रयोग कहाँ होता है?
When the subject is insignificant, unknown और वॉग। तो Passive Voice का प्रयोग वहाँ होता है जहाँ सब्जेक्ट जो होता है इनसिग्निफिकेंस होता है, उसका कोई महत्व नहीं होता है, या अननोन होता है, अज्ञात होता है, या वॉग होता है, समझ में ही नहीं आता किसने किया है ना। Then example दिया है कि नेशनल एंथम वॉज संग, है ना, राष्ट्रीय गान गाया गया। ये महत्वपूर्ण है कि राष्ट्रीय गान गाया गया, कौन गाया ये महत्वपूर्ण नहीं, यानी कि सब्जेक्ट क्या है हमारा इनसिग्निफिकेंट है। Then a large amount was donated to orphanage, है ना, ऑर्फनेज को, अनाथालय को ढेर सारी राशि डोनेशन में मिली। किसने दिया ये देने वाले ने अपनी आइडेंटिटी छुपा के रखी है, अननोन है, है ना। Then the light was switched off, कोई आया और आकर के देखा लाइट जल रही है, बंद करके चला गया। Then subject was वॉक। तो इस तरह अगर हमारा जो सब्जेक्ट है वो इनसिग्निफिकेंट है, अननोन है या वॉक है, तो उस कंडीशन में हम क्या यूज़ करते हैं, Passive Voice का यूज़ करते हैं। अगला है when the subject is authorise to do a job, है ना, सब्जेक्ट को एक काम करने की अथॉरिटी मिली हुई है। For example the thief was arrested, है ना, तो थीफ वॉज अरेस्टेड, है ना, आ, किसने अरेस्ट किया ये क्लियर नहीं है, लेकिन सब समझ जाते हैं कि पुलिस ने ही अरेस्ट किया होगा, क्योंकि ये police is authorise to arrest the thief, है ना, कि चोर को अरेस्ट करने का काम कौन करता है, पुलिस करता है ना। इसी तरह हम बोल देते हैं कि ऑपरेशन हो गया, है ना, हम ये नहीं बताते हैं कि किसने किया, बट नेचुरल है कि एक सर्जन है और वही ऑपरेशन करेगा, वो ही ऑपरेशन करने के लिए अथराइज्ड है, है ना। सेकेंड, थोड़ा सा हटकर है, when it makes a better sense, है ना। तो बेटर सेंस बोलने में जो अच्छा लगे, अगर Active Voice अच्छा लगता है एक्टिव बोलिए, और पैसिव लगता है कॉम्प्लिकेटेड तो छोड़ दीजिए, है ना। जैसे कि दिया है Active Voice में, I saw him opening the box, मैंने उसे बॉक्स खोलते हुए देखा। इसका पैसिव बन रहा है I saw the box being open by him.
उसके द्वारा बॉक्स खोला जाता हुआ मैं, मैंने देखा, है ना। तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तो जो इजी लग रहा है, the first sentence in active voice is better than we use active voice here, है ना। Next, when correct emphasis is demanded on the object, है ना। ऑब्जेक्ट जो है अगर उसके ऊपर हम एम्फेसिस डालना चाह रहे हैं, उसको हम हाईलाइट करना चाह रहे हैं, तो हम Passive Voice यूज़ करते हैं। The news was broadcasted, है ना। न्यूज़ ब्रॉडकास्ट हुआ, किसने किया ये महत्वपूर्ण नहीं है, न्यूज़ ब्रॉडकास्ट हो गया ये महत्वपूर्ण। Then when the subject is known to all, और जब काम करने वाला व्यक्ति यानी कि जो सब्जेक्ट है वो उसे सब जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि हम कहते हैं America was discovered in 1492। 1492 में अमेरिका, अ, का, अ, अमेरिका को डिस्कवर किया गया। अरे भाई सब जानते हैं अमेरिका को कोलंबस ने डिस्कवर किया, तो हम ये नहीं बोलते हैं Columbus discovered America in 1492। Simply हम इतना ही कहते हैं America was discovered in 1492। एक क्लियर है कि it is the Columbus. Then in scientific and technical matter, scientific और टेक्निकल मैटर में भी हम Passive Voice का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल Active Voice में दिया हुआ है company make salt from sea water, और जबकि Passive Voice है salt is made from sea water. तो हम कभी भी Active Voice का इसमें यूज़ नहीं करते हैं, हमेशा हम Passive Voice यूज़ करते हैं। तो इस तरह साइंटिफिक और टेक्निकल मैटर में भी, अ, यही यूज़ होता है Passive Voice। तो अगर हम पैटर्न ऑफ सेंटेंस Active और Passive Voice में देखें तो Active Voice में जो पैटर्न होता है सेंटेंस का वो होता है सब्जेक्ट, उसके साथ आता है एक हेल्पिंग वर्ब, फिर होता है मेन वर्ब और फिर आता है ऑब्जेक्ट। जबकि Passive Voice में अगर हम देखें तो हम देखेंगे कि, अ, Active Voice के ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट बना देते हैं, helping verb according to object and tense आता है और बिना भूले हुए मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है और फिर Active Voice के सब्जेक्ट को ऑब्जेक्टिव केस में ला करके इसका ऑब्जेक्ट बना करके हम बाई एजेंट के साथ लिखते हैं। इसको ग्राफिकली क्लियर किया गया है। आप देखिए कि, अ, यहाँ पर जो Active Voice है, इसमें हमारा पैटर्न है subject, helping verb, main verb और object, active subject and active object. तो Active ऑब्जेक्ट जो है इसको Passive Voice में Passive सब्जेक्ट बना दिया जाता है। हेल्पिंग वर्ब जो है according to tense and according to passive subject लगता है। मेन वर्ब बिना भूले हुए क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म या पास्ट पार्टिसिपल। ये ध्यान रखिएगा कि वर्ब की फॉर्म आपको याद होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Passive Voice में सिर्फ और सिर्फ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ होता है। और Active Voice के एक्टिव सब्जेक्ट को हम ऑब्जेक्टिव केस में ला करके यहाँ Passive ऑब्जेक्ट बना देते हैं और जिस एजेंट का यूज़ करते हैं, मोस्टली हम जिस एजेंट का यूज़ करते हैं वो बाई यूज़ होता है। मोस्टली शब्द हमने यहाँ इसलिए यूज़ किया है कि कुछ ऐसे भी ऑब्जेक्ट होते हैं जिनके साथ बाई यूज़ करके, बाई ना यूज़ करके कुछ और यूज़ किया जाता है, कोई और प्रीपोजिशन यूज़ किया जाता है। ये अगले वीडियो में आपको बताया गया है। Then rules to change voice, ठीक है, रूल्स हम देखें तो जैसा कि अभी आपको बताया गया है कि object of the active voice is made the subject of passive voice. तो ऑब्जेक्ट जो है Active Voice का उसे हम सब्जेक्ट बना देते हैं। अ, किसका? Passive Voice का। Auxiliary verb is changed into verb to be according to tense. तो एक्सिलरी वर्ब जो होता है वो, अ, किसमें? वर्ब टू बी में बदल जाता है। Main verb in passive voice is always in past participle form और third form of the verb. और the subject of the active voice is made the object of the passive voice preceded with generally by. तो जो ग्राफिकली आपको बताया था वही इन वर्ड्स आपको यहाँ बताया हुआ है। Then rules to change voice, ठीक है, तो, अ, रूल्स क्या हैं? हमारा जो पैटर्न है subject plus helping verb plus verb plus object है ना। अ, ध्यान मत दीजिए इसके ऊपर ज़्यादा, अ, मैथमेटिकली देखने की कोशिश मत करिए। देखा जाए तो voice अगर हम चेंज कर रहे हैं तो subject is necessary but in some cases may be avoided, है ना। कि सेंटेंस में जो पहला वर्ड है सब्जेक्ट सेंटेंस पैटर्न में, तो ये बताता है कि voice चेंज करने के लिए सब्जेक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन कुछ केसेस हैं जिसमें सब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं रहती है, जैसे कि इम्पेरेटिव सेंटेंसेस में।
A distinct object is necessary. Object भाई बहुत ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन हम ये देखेंगे कि कुछ ऐसे सेंटेंसेस हैं जिसमें अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो भी हम तोड़ मरोड़ करके उसको Passive Voice बना देते हैं। जैसे कि इंट्रांजिटिव वर्ब के भी Passive Voice बन जाते हैं। जब जबकि मैंने पहले ही स्लाइड में बताया था कि इंट्रांजिटिव वर्ब का कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है, वो इंट्रांजिटिव ही इसलिए है क्योंकि अपने साथ कोई ऑब्जेक्ट नहीं लेता है। Then passivization is possible only when the verb is transitive, है ना। यहीं पर मैं अपनी बात फिर काट रही हूँ कि पैसिवाइजेशन तभी संभव है जब वर्ब ट्रांजिटिव है। अभी मैंने बताया कि वर्ब इंट्रांजिटिव हो तो भी बन सकता है। तो आप देखिए कि voice चेंज करने के लिए सब्जेक्ट होना ज़रूरी है, एक ऑब्जेक्ट होना ज़रूरी है और एक हेल्पिंग वर्ब होना भी ज़रूरी है। लेकिन इन सभी के एक्सेप्शंस हैं, ये जनरल रूल है, होना चाहिए, लेकिन सबके कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस हैं और वो आगे हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ आप कह सकते हैं कि सिर्फ एक सिंगल वर्ड अगर वर्ब है तो आप उस वर्ब का भी Passive Voice बना सकते हैं। आगे की स्लाइड में देखेंगे। तो passivization is possible only when the verb is transitive. हमारा एक जो एस्पेक्ट है कि वर्ब ट्रांजिटिव है तो ही पैसिवाइजे-, पैसिवाइजेशन हो सकता है, Passive Voice बन सकता है। Then आगे ये कह रहे हैं and transitive verb is not used in passive voice unless it takes a cognate object in its active voice. तो पहला एस्पेक्ट हम ये ले रहे हैं कि हमने ये कहा था कि ट्रांजिटिव वर्ब का Passive Voice नहीं बन सकता है, है ना। बन सकता है, शर्त ये है कि उसके साथ एक कॉग्नेट ऑब्जेक्ट Active Voice में उपस्थित हो। For example, they was fought a good fight. अगर हम इसको ऐसे देखें कि दे वर फाइटिंग, तो फाइट क्या है, फाइटिंग क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। लेकिन फाइट के साथ uh, ये सेकेंड थर्ड फॉर्म में यूज़ हुआ, they has fought a good fight, उन्होंने एक अच्छी लड़ाई लड़ी। देखिए जो फाइट वर्ड है इसे एज ए वर्ब भी यूज़ करते हैं, इसे एज ए नाउन भी यूज़ करते हैं। तो एज ए वर्ब यूज़ कर, कर रहे हैं तो ये इंट्रांजिटिव वर्ब है। लेकिन गुड फाइट, यहाँ फाइट जो है एज ए नाउन यूज़ हुआ है, तो ये कैसा नाउन है, कॉग्नेट ऑब्जेक्ट। कॉग्नेट ऑब्जेक्ट क्या होता है अभी देखते हैं, है ना।
तो इसका passive voice fight has fought, fought का फर्स्ट फॉर्म फाइट, तो ये एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, लेकिन चूँकि इसका कॉग्नेट ऑब्जेक्ट फाइट यहाँ है इसलिए इसका Passive Voice बन जाता है a good fight has been fought. ठीक है, तो कॉग्नेट ऑब्जेक्ट क्या होता है? It's the object of an intransitive verb. ये इंट्रांजिटिव वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है। तो in Latin cognalis means similar, that is object which is similar in meaning और हैविंग द सेम ओरिजिन। एक ऐसा ऑब्जेक्ट जो मीनिंग में या ओरिजिन में एक जैसा होता है, जैसे फाइट, फॉट का फाइट है, है ना, सिट का सीट है, रन का रेस है, सिंग का सॉन्ग है, है ना। तो ये कॉग्नेट ऑब्जेक्ट कहलाते हैं। अब how to identify subject and object, ठीक है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण है कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को हम कैसे पहचानें, है ना। तो सब्जेक्ट पहचानने के लिए जैसा कि हमने अभी आपको बताया कि Active Voice के सब्जेक्ट को हम क्या बना देते हैं, Passive Voice का ऑब्जेक्ट, और Active Voice के ऑब्जेक्ट को हम क्या बना देते हैं, Passive Voice का सब्जेक्ट। तो अगर सिंगल वर्ड है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो तो ठीक है, लेकिन अगर एक से अधिक वर्ड के सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट हैं फिर समस्या आ जाती है, क्योंकि जनरली हम ये समझा देते हैं कि पहला जो वर्ड होता है वो सब्जेक्ट होता है, उसे ऑब्जेक्ट बना दो, और आखिरी का जो वर्ड होता है वो ऑब्जेक्ट होता है, उसे Passive Voice का सब्जेक्ट बना दो। ठीक है, तो अब ये है कि एक एग्जाम्पल दिया है जॉन प्लेज क्रिकेट, तो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अगर एक से अधिक शब्द के सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट हैं तो हमारे लिए बहुत समस्या हो जाती है। जैसे जॉन इज़ प्लेइंग क्रिकेट, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अगर आता है John is playing cricket in the ground, तो बच्चा बेचारा ग्राउंड को सब्जेक्ट बना करके Passive बनाने की कोशिश करता है और परेशान हो जाता है। तो हम यहाँ देखेंगे कि हम सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को कैसे पहचानें। तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट पहचानने का सबसे आसान तरीका है कि आप सेंटेंस में सब छोड़ दीजिए, केवल वर्ब पे कंसंट्रेट करिए। वर्ब बहुत महत्वपूर्ण होता है पार्ट्स ऑफ स्पीच के बाद। तो यहाँ जॉन प्लेज क्रिकेट, आपको इस सेंटेंस का अर्थ बिल्कुल नहीं मालूम है, लेकिन आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि प्लेज क्या है, आपका वर्ब है। तो वर्ब के पहले जो आ रहा है ये आपका सब्जेक्ट होता है, और वर्ब के ठीक बाद में जो आ रहा है ये आपका ऑब्जेक्ट होता है।
अगला सेंटेंस हम देख रहे हैं, एक ही तरह का सेंटेंस हम यूज़ कर रहे हैं ताकि आपको ये मेमोराइज हो जाए। John and David play cricket, ठीक है। अब आपको लगेगा ऊपर वाले सेंटेंस में जॉन सब्जेक्ट था तो नीचे वाले में भी वही होगा, ऐसा नहीं है। हम अपना जो नॉर्म्स है उसको इस्टेब्लिश रखेंगे। प्ले हमारा वर्ब है, वर्ब के पहले आने वाले पूरा का पूरा जो ग्रुप है वो क्या है, सब्जेक्ट है, और इसके पीछे आने वाला जो वर्ड है वो क्या है, ऑब्जेक्ट है। अगला हम लेते हैं कि सेंटेंस है हमारा the boys of my class play cricket, है ना। यहाँ देखिए वर्ब है हमारा प्ले, और इसके पहले कितना लंबा सेंटेंस है, the boys of my class, और यकीन मानिए कि ये पूरा का पूरा क्या है, सब्जेक्ट है, और क्रिकेट क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब ये तो आपका सब्जेक्ट क्लियर हो गया कि सब्जेक्ट अगर हमारा सिंगल हो या कंजंक्शन से जुड़ा हो या ग्रुप ऑफ वर्ड हो तो भी हम उसको एज ए ग्रुप यूज़ करेंगे, और सब वर्ब के ठीक पहले जितना भी आ रहा है वो पूरा का पूरा सब्जेक्ट होगा। अब हम देखते हैं जॉन प्लेज क्रिकेट, वो तो ठीक है, लेकिन एक शब्द और जुड़ा है, जॉन प्लेज स्ट्रीट क्रिकेट। तो अगेन यहाँ हमारा वर्ब है, जॉन हमारा सब्जेक्ट हो गया, और स्ट्रीट क्रिकेट ये पूरा का पूरा हमारा क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। लेकिन रुकिए, अगला सेंटेंस देखिए, John plays cricket in the ground, है ना। यहाँ प्ले हमारा वर्ब है, प्ले के पहले जो आ रहा है वो हमारा सब्जेक्ट है, और प्ले के ठीक बाद जो नाउन आ रहा है ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इसके बाद भी एक नाउन है ग्राउंड, लेकिन उसके पहले एक एक प्रीपोजिशन लगा है इन, तो ये आपके ऑब्जेक्ट का हिस्सा नहीं है, तो इसको हम एडजस्ट करेंगे, ठीक है। जैसे कि लिखा है John plays cricket in the ground, cricket is played in the ground by John, वो इंटैक्ट इसके साथ रहेगा, लेकिन वो इसका ऑब्जेक्ट का हिस्सा नहीं होता है। Then rules to change voice, ठीक है। तो आ, अगर हमारा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट सिंगल वर्ड न हो करके दो वर्ड से बना हुआ है या ग्रुप ऑफ वर्ड है, ठीक है, तो इस समय हमारा क्या नियम है? नियम ये है कि पूरा का पूरा हम उसको सब्जेक्ट बनाते हैं या पूरे की पूरे फ्रेज को या ग्रुप को हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं। जैसे ten students of my class like drawing, ten student of my class, ये पूरा का पूरा एक साथ आएगा। कैसे आएगा? Drawing is liked by ten student of my class. Then object का एक उदाहरण देखें तो this ship carries a cargo, ये ऑब्जेक्ट है हमारा, ये पूरा का पूरा सब्जेक्ट बनेगा। A large cargo is carried by this ship. तो आप सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को पहचानिए, चाहे वो सिंगल हो या ग्रुप में हो, उनको as it is passive voice में, अगर ग्रुप में है तो ग्रुप में ले जाइए और अगर सिंगल है तो सिंगल ले जाइए। Next, rules to change voice. Sometimes the whole group of words following a verb may not be the part of object, so it should be separated carefully, है ना। तो जैसा कि पहले उदाहरण में दिया था कि अगर ऑब्जेक्ट हमारा है और वो ऑब्जेक्ट एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और उसमें कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो ऑब्जेक्ट का हिस्सा नहीं है, तो हम उसे अलग कर देते हैं और Passive Voice में एज it is जोड़ देते हैं। एग्जाम्पल यहाँ दिया है कि a boy is flying a kite in the ground. तो यहाँ देखिए अ बॉय हमारा सब्जेक्ट है, फ्लाई हमारा ऑब्जेक्ट है और काइट, सॉरी फ्लाई हमारा वर्ब है और काइट हमारा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ एक और ग्रुप में जुड़ा हुआ है इन द ग्राउंड, ठीक है। इन द ग्राउंड एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है कि बच्चा पतंग कहाँ उड़ा रहा है, है ना, ये ऑब्जेक्ट का हिस्सा नहीं है। तो जब हम इसका Passive Voice बनाते हैं, ठीक है, तो हम इसे छोड़ देते हैं और बाद में लास्ट में जोड़ देते हैं। तो a boy is flying kite का हमने Passive Voice बनाया, kite is being flown by a boy, कहाँ? इन द ग्राउंड, और इसे हम क्या करते हैं, पीछे एज it is जोड़ देते हैं। Then Verbs having direct and indirect object है ना? तो अभी हमने देखा कि सेंटेंस में एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है और एक ऑब्जेक्ट होता है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि अगर एक की जगह दो ऑब्जेक्ट हैं, तब क्या होगा? ठीक है? तो उसका उसका भी सॉल्यूशन है यहाँ। Verbs having direct and indirect object either of the object may become the subject of passive voice while other is retained, है ना? तो अगर वर्ब के पास दो ऑब्जेक्ट है तो दोनों ही ऑब्जेक्ट से Passive Voice बन सकता है, ठीक है? तो एक ऑब्जेक्ट को हम लेंगे, उसे सब्जेक्ट बना देंगे, दूसरा ऑब्जेक्ट रिटेन रहेगा। दूसरे ऑब्जेक्ट को लेंगे, उससे पैसिव बनाएँगे तो पहला ऑब्जेक्ट रिटेन रहेगा, ठीक है? तो एग्जाम्पल से हम इसको देखते चलते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि एग्जाम्पल दिया हुआ है, Mister John teach us English. Mister John यहाँ सब्जेक्ट है, टीच हमारा वर्ब है और इसके बाद ऑब्जेक्ट आता है अस। एक और ऑब्जेक्ट है इंग्लिश, है ना? बीच में कोई प्रीपोजिशन नहीं, ध्यान दीजिएगा, है ना? तो वर्ब के तुरंत बाद जो ऑब्जेक्ट आता है इसे हम कहते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, और ये मोस्टली लिविंग बीइंग होता है। तो ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है ये मोस्टली लिविंग बीइंग होता है, ठीक है? और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है वो नॉन लिविंग होता है और इसे हम कहते हैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। लिविंग भी हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। तो हम देखें कि हमारे पास जो दो ऑब्जेक्ट है, पहला वर्ब के ठीक बाद आने वाला इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद आने वाला डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो दोनों ऑब्जेक्ट से हम Passive Voice बनाकर देखते हैं। सबसे पहले हम किसको लेते हैं? वी को लेते हैं, ठीक है? तो सॉरी, अस को लेते हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को लेते हैं। अस को हम चेंज करते हैं वी में, तो ये हमारा बनेगा we are taught English by Mister John. तो इंग्लिश ये है आपका retained object of the verb taught, ठीक है? अब दूसरा हम जो ले रहे हैं वो ऑब्जेक्ट हम ले रहे हैं इंग्लिश को। तो Mister John teachers English, direct object ले रहे हैं, तो English is taught to us by Mister John. तो यहाँ एक प्रीपोजिशन टू यूज़ होता है। तो ये कहलाता है retained object of the verb taught govern by preposition to. ठीक है, तो रिटेन्ड ऑब्जेक्ट क्या होता है? In passive voice the object which is next to verb, verb के ठीक बगल में है, is called the retained object, उसे हम रिटेन्ड ऑब्जेक्ट कहते हैं। Then in indirect voice generally denotes a person, है ना। तो इनडायरेक्ट voice में ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट जो कि एक पर्सन को डिनोट करता है, वो जनरली क्या होता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। यहाँ पर इस सेंटेंस में अस जो कि एक लिविंग बीइंग है, ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डिनोट कर रहा है। और एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, यूजुअली डिनोट्स अ थिंग, किसी चीज़ को बताता है। तो इस सेंटेंस में हियर इंग्लिश जो कि एक नॉन लिविंग है। तो आ, कुछ वर्ब ऐसे हैं जो अपने साथ दो ऑब्जेक्ट लेते हैं, कई हैं, कुछ एग्जाम्पल यहाँ दे रहे हैं, जैसे कि write, pay, sell, tell, promise, give, buy, bring, get, lend, make, take. ये सारे वर्ब अपने साथ दो ऑब्जेक्ट लेते हैं। तो आ, केस कैसे हम चेंज करते हैं, जैसे आपने देखा कि हमने अस को वी में चेंज किया था, हुँ? तो इसी तरह आई को मी में या मी को आई में, वी को अस में, अस को वी में, you same रहता है, ही को हिम में, हिम को ही में, शी को हर में, हर को शी में, दे को देम में, देम को दे में, इट एज इट इज़ रहता है, और हु को बाई हु या बाई हुम में चेंज करते हैं। ये इनका ऑब्जेक्टिव केस होता है और Passive Voice में यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब देखिए हम टेंस वाइज आते हैं कि एक टेंस बताएंगे और फिर टेंस डिटेल में बताएंगे। यहाँ मैं आपको ये बता रही हूँ कि टेंस को आप पहचानेंगे कैसे, और एक ही पैटर्न का सेंटेंस मैं ले रही हूँ ताकि आपके दिमाग में ये फिट हो जाए और इस पैटर्न के आधार पर आप voice चेंज कर सकें। तो सबसे पहले हम प्रेजेंट टेंस लेते हैं। प्रेजेंट टेंस में सिंपल प्रेजेंट को हम कैसे पहचानेंगे? सेंटेंस अगर अफर्मेटिव है तो इस कंडीशन में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा होगा, जबकि सेंटेंस अगर नेगेटिव या इंट्रोगेटिव है तो इसमें डू या डज आएगा। और जब इसको हम Passive Voice में चेंज करेंगे तो डू या डज को अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हम इज आर एम में यानी कि प्रेजेंट टेंस के हेल्पिंग वर्ब में चेंज कर देंगे।
एक एग्जाम्पल दिया है, रानी सिंग्स ए सॉन्ग, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो Active Voice का ऑब्जेक्ट है इसे Passive का सब्जेक्ट बना देंगे। ए सॉन्ग, सॉन्ग सिंगुलर है इसलिए इज यूज़ होगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ होगा संग बाय रानी। अगर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है तो इज आर एम यूज़ होगा प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, आई एन जी को हटाने के लिए Passive Voice में बीइंग का यूज़ करेंगे। For example, Rani is singing a song, that is a song is being sung by Rani, है ना। तो रानी इज ए सॉन्ग हमारा यहाँ पर <clears throat> ऑब्जेक्ट है, इसे हम सब्जेक्ट बना दें। ए सॉन्ग वर्ब इसके साथ यूज़ हुआ है इज। अब हमें देना है वर्ब का थर्ड फॉर्म, सिंग का थर्ड फॉर्म देना है, तो आईएनजी को हटाने के लिए इसे हम बीइंग में लगा करके इधर ले आते हैं और सिंग का थर्ड फॉर्म हम लिखते हैं संग बाय रानी, ठीक है। ये सब में एज इट इज़ एप्लीकेबल होगा। देन अगर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो हमारे पास हेल्पिंग वर्ब होता है हैज़ और हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑलरेडी रहता है। Rani has sung a song, that is a song और यूज़ होता है इसमें word been, has been sung by Rani, जबकि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में कोई चेंज नहीं होता है। अगला आता है हमारा पास्ट टेंस। पास्ट टेंस में जो अगर सिंपल पास्ट टेंस है हमारे पास, तो अगर सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है तो ये एकमात्र ऐसा टेंस है जिसमें वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज़ होता है, ठीक है। तो सिंपल पास्ट अगर है तो पहचानने का सबसे आसान तरीका है कि उसमें वर्ब का सेकंड फॉर्म होगा अफर्मेटिव सेंटेंस में। अगर सेंटेंस हमारा नेगेटिव है या इंट्रोगेटिव है तो इसमें डिड का यूज़ होता है, ठीक है। तो रानी सैंग ए सॉन्ग यानी कि, अ, सैंग वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ये सिंपल पास्ट का सेंटेंस है। तो चूँकि पास्ट का है तो Passive Voice में हम पास्ट हेल्पिंग वर्ब यानी कि वॉज और वर का यूज़ करेंगे, बाकी रूल एक जैसा है। A song was sung by Rani. अगर पास्ट कंटिन्यूअस है तो वॉज और वर के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगेगा, ठीक है। Rani was singing a, uh, song and a song was being sung by Rani.
अगर पास्ट परफेक्ट टेंस है तो इसमें हेल्पिंग वर्ब हैड लगेगा प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा। ठीक है, Rani had sung a song और Passive Voice में हैड के साथ बीन आता है, a song had been sung by Rani. और जबकि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में पास्ट के कोई चेंज नहीं होता है Passive Voice में। Then future tense, simple future बहुत ही सिंपल है कि इसके साथ क्या आता है, विल या शैल आता है। ठीक है, तो Passive Voice में हम विल या शैल के साथ क्या लगा देते हैं, बी लगा देते हैं। Rani will sing a song और a song will be sung by Rani. Then, uh, जो फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस है, कंटिन्यूस टेंस में कोई चेंज नहीं होता है। फ्यूचर परफेक्ट में विल हैव और शैल हैव आता है और Passive Voice में हैव बीन यूज होता है। Then Rani will have sung a song, a song will have been sung by Rani. जबकि परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में कोई चेंज Passive Voice में नहीं होता है, Passive Voice बनता ही नहीं है। देन अब हम एक एक टेंस लेते हैं और एक एक टेंस जो हमने, जो जिन टेंस के Passive Voice नहीं बनते हैं उन्हें छोड़ करके हम एक एक टेंस लेते हैं और हम देखेंगे कैसे Passive Voice बनता है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस हम सबसे पहले ले रहे हैं, आई सिंग ए सॉन्ग। ठीक है, तो यहाँ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है सिंपली, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है और इसके Passive Voice में सिंपल प्रेजेंट टेंस के एक्सिलरी का यूज़ करेंगे इज एम आर, है ना। तो यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट है सॉन्ग, बन गया ए सॉन्ग इज वर्ब का third form sung by I का मी। दूसरा हम सेंटेंस लेते हैं, अ, तीसरा सेंटेंस लेते हैं negative, I do not sing a song, है ना। ये डू नॉट Passive Voice में डू का क्या हो जाएगा, इज नॉट, बाकी as it is. I do not sing a song, a song is not sung by me. Second sentence लेते हैं interrogative, do I sing a song, ठीक है। अब इसका इंट्रोगेटिव बनाने के लिए आप डी को छोड़ दीजिए, आपका जो सेंटेंस बनता है, आपका जो Passive voice बनेगा। फर्स्ट सेंटेंस को देखिए, आई सिंग ए सॉन्ग का क्या बना है, a song is sung by me, a song is sung by me. और आप क्या करिए कि ये सेंटेंस बना करके, चूँकि यहाँ हेल्पिंग वर्ब do आगे है, आप इसके इसको कहाँ ले आइए, आगे लाइए और पीछे लगा दीजिए क्वेश्चन मार्क। बन गया आपका Passive Voice, किसमें, इंट्रोगेटिव में। तो क्या हो जाएगा, do I sing a song, is a song sung by me. Then अगर इंट्रोगेटिव में, जैसा कि आपको मालूम है इंट्रोगेटिव कैसे बनाते हैं, हेल्पिंग वर्ब को आगे लगाकर, उसके आगे भी अगर डब्ल्यू एच लगा हुआ है, कोई क्वेश्चन वर्ड लगा हुआ है, जैसे कि इसमें लिखा है why do I sing a song, तो आप वाई और डू दोनों को हटा दीजिए, आई सिंग ए सॉन्ग, इसका आप एक सेंटेंस, इस सेंटेंस का आप Passive Voice बनाइए तो क्या बनेगा, a song is sung by me. अब चूँकि यहाँ पर डू आगे है तो यहाँ से इसको हटाइए और कहाँ रख दीजिए, आगे रख दीजिए और उसके आगे आप क्या लगा दीजिए, W H. Very simple, why is a song sung by me. अब आता है थोड़ा सा टिपिकल है हु वाला, तो हु के लिए आप बाई हु भी यूज़ करें करेक्ट है, बाई होम यूज़ करें वो भी करेक्ट है, दोनों करेक्ट है। तो अगर आप बिगनर हैं, बिल्कुल आपको अभी आप शुरू में सीख रहे हैं Passive Voice, तो हु वाले सेंटेंस को कभी डायरेक्ट बनाने की कोशिश मत करिएगा। यहाँ लिखा है हु सिंग्स ए सॉन्ग, इसका एक रफ बना लीजिए और रफ ये बनेगा a song is sung by whom. ठीक है, तो अब आप देखिए हु आगे है तो बाई होम को हटाइए और सबसे पहले आप बाई होम या बाई हु को लिख दीजिए। सेंटेंस चूँकि इंट्रोगेटिव है इसलिए इसको हटाइए और सेंटेंस के आगे ले आइए हु या हु के बाद, और बाकी सेंटेंस एज इट इज़ लिख दीजिए ए सॉन्ग संग। तो आपका बन गया by whom is a song sung और by who is a song sung. तो इस तरह सिंपल प्रेजेंट टेंस में आपका Passive Voice बनता है। देन आपका एक्सरसाइज दिया हुआ है, the farmer grow rice, Sonali likes coffee, Sonu always helps in time of need, है ना। यहाँ देखिए इन टाइम ऑफ नीड ये एक्स्ट्रा है, इसको आपको अलग करना पड़ेगा, सेपरेट करना पड़ेगा, ठीक है। Trees gives us food and oxygen, एक साथ है, ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। He doesn't reply my letter, ठीक है, रिप्लाई वर्ब है और माई लेटर है ना, एक साथ आएगा। They demand an inquiry, which book do you want, who kicked the ball. तो इनके आप Passive Voice बनाइए, बुक से एक्सरसाइज देखिए, उनके भी पैसिव, Passive Voice बनाइए। जब तक आप परफेक्ट तभी होंगे जब तक आप प्रैक्टिस करते रहेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप में परफेक्शन नहीं आएगा, है ना। अ, बहुत ही मशहूर कोटेशन है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, है ना। तो अगर, अ, इसके, अ, Passive Voice बनाने में कोई भी परेशानी आती है, कमेंट बॉक्स में आप सेंटेंस लिखिए और लिख करके छोड़ दीजिए, मैं Passive Voice बनाकर आपको बता दूंगी। Okay, then present, simple present tense हो गया। अब आप देखिए कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस पर आते हैं। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में I am singing a song, तो ए सॉन्ग जो है, ए सॉन्ग जो है ये क्या है, हमारा ऑब्जेक्ट है। एक्टिव ऑब्जेक्ट को हमने पैसिव सब्जेक्ट बना दिया a song. According to song present tense का जो हेल्पिंग वर्ब है वो लगा इज। अब हमको लगाना है वर्ब का थर्ड फॉर्म संग, लेकिन सिंग के साथ आईएनजी लगा हुआ है, इस आईएनजी को बीइंग लगा करके हमने हटा दिया और सिंग का थर्ड फॉर्म लगा दिया संग, और एजेंट बाई इसके साथ लगा है आई को, आई का जो ऑब्जेक्टिव केस है मी, तो a song is being sung by me. अब आते हैं हम नेगेटिव क्वेश्चन पर। तो जहाँ इसमें कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं है, I am not singing a song, then a song is not being, being लगाना मत भूलिएगा कंटिन्यूस टेंस में, sung by me. Am I singing a song, simple, a song is being sung by me बनाइए और इसको या हेल्पिंग वर्ब जो भी है, आर है, एम है, उसे उठा करके आगे रख दीजिए। तो is a song being sung by me. Then अगर डब्ल्यू एच लगा हुआ है तो एक सिंपल आप इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाइए और उसके आगे डब्ल्यू एच लगा दीजिए। Why is a song being sung by me. और अगेन हु वाला जो सेंटेंस है, who is singing a song, again आप Who is singing a song? A song is being sung by whom बनाइए। बाई होम को आप आगे ले आइए, बाई होम के साथ हेल्पिंग वर्ब को भी आगे ले आइए, बाकी बचा हुआ सेंटेंस एज इट इज़ लिख दीजिए, by whom is a song being sung. ठीक, नेक्स्ट हमारा एक्सरसाइज इसके ऊपर दिया हुआ है। The girls are collecting the flowers, Rani is knitting a sweater for me. ठीक है, अब आप देखिए यहाँ पर आपको फॉर मी सेपरेट करना पड़ेगा, है ना। The gardener is plucking the flowers, my sister is catching butterfly, are they not praising you, who is knocking at the door, what are you writing. ठीक है, तो एक्सरसाइज कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, जहाँ से भी सेंटेंस मिले प्रैक्टिस करते रहिए। देन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस अगर हम इसमें आते हैं तो सबसे इजी है, क्योंकि इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑलरेडी दिया रहता है, है ना। I have sung a song, ठीक है, तो इसमें क्या आता है, हैज़ और हैव होता है, और हैज़ और हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है। Passive voice में सिर्फ बीन ऐड होता है। ठीक है, I have sung a song, I have sung a song. तो यहाँ आप देखिए कि ए सॉन्ग जो कि हमारा एक्टिव ऑब्जेक्ट है, इसको हम Passive सब्जेक्ट बना देते हैं। ए सॉन्ग, सॉन्ग के साथ हैज़ आएगा, हैज़ लगा दिया, और बहुत ज़रूरी कि इसके साथ बीन आए, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगेगा और बाई आई का क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस मी। तो a song has been sung by me. Then I have not sung a song, simple has या हैव के बाद में नॉट लग जाएगा। A song has not been sung by me. अगर सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, यहाँ डायरेक्ट डब्ल्यू एच लगा है, when have I sung a song, interrogative has या हैव को सेंटेंस में आगे ले आइए, has a song been sung by me, और उसके आगे डब्ल्यू एच लगा दीजिए। Then who has sung a song, then by whom has a song been sung. ठीक है, तो इस तरह से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का Passive voice बनता है। अब आते हैं हम एक्सरसाइज पर।
एक्सरसाइज पढ़िए और बनाइए इसके passive voice. Then simple past tense पर आते हैं। तो सिंपल पास्ट टेंस को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसमें वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है, सैंग लिखा है अफर्मेटिव सेंटेंस में। नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में क्या रहता है, डिड रहता है। तो आई सैंग ए सॉन्ग, चूँकि वर्ब का सेकंड फॉर्म है, पास्ट टेंस का सेंटेंस है, तो हम पास्ट हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर का यूज़ करेंगे। I sang a song, active object को Passive सब्जेक्ट बना देंगे। ए सॉन्ग, सॉन्ग सिंगुलर है तो इसके साथ वॉज आएगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म है और आई का ऑब्जेक्टिव केस आपका आएगा by me. A I sang a song, a song was sung by me. Then I did not sing a song, simply जहाँ did not लगा है वहाँ आप वॉज not लगा दीजिए, है ना। A song was not sung by me. Did I sing a song, helping verb did आगे है तो Passive Voice में हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर को आप आगे कर दीजिए। Did I sing a song, was a song sung by me. People welcomed the minister, है ना। मिनिस्टर साहब हमारे आ, हमारे सिटी में आए हुए हैं और उनका वेलकम किया गया। बट नेचुरल है कि पीपल ही वेलकम करेगा, तो आ, कुछ ऐसे प्रोनाउन होते हैं जो कि Passive Voice में यूज़ नहीं होते हैं, जैसे कि पीपल है, क्राउड है, जो वॉक टाइप के होते हैं, समवन है, एनी वन है, समबॉडी। तो यहाँ हम Passive Voice में एक्टिव सब्जेक्ट को छोड़ देंगे, है ना। तो यहाँ पर हमारा जो एक्टिव ऑब्जेक्ट है द मिनिस्टर, हमने इसको Passive सब्जेक्ट बना गया बना दिया। द मिनिस्टर सिंगुलर है, वॉज, वर्ब का थर्ड फॉर्म वेलकम, हम बाय पीपल नहीं लिखेंगे, ठीक है। अगेन एक्सरसाइज है, we elected our monitor, the servant clean my room, my grandmother told me a secret, the magistrate punished the culprit, the company offered a job to my son, Mister Gupta asked him a question, John left no plan untried. तो आप थोड़ा इसका एक्सरसाइज कीजिए, नहीं समझ में आए तो पूछने में बिल्कुल मत झिझकिएगा, क्योंकि अगर पूछेंगे नहीं तो आपकी परेशानी सॉल्व नहीं होगी। आप पूछेंगे नहीं तो हमको ऐसा लगेगा आपको सब आ गया है, ठीक है।
Then past continuous tense, was और वर के साथ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को हम कैसे पहचानेंगे? वॉज या वर के साथ क्या रहता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा हुआ होता है, है ना। तो अगेन ये हमारा एक्टिव ऑब्जेक्ट है, इसे हम पैसिव सब्जेक्ट बना देंगे और अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हम वॉज या वर का यूज़ करेंगे। अगेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है, इसलिए आईएनजी को बीइंग बनाकर हटा देंगे और वर्ब के थर्ड फॉर्म को लिखेंगे sung by me. I was singing a song, a song was being sung by me. He was not singing a song, simply सिर्फ नॉट ऐड करना है। A song was not being sung by me. I was, was I singing a song? Interrogative sentence है, हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस में आगे लिखा है और क्वेश्चन मार्क है। देन यहाँ पर Passive Voice बना करके आप हेल्पिंग वर्ब को आगे लिखिए, क्वेश्चन मार्क लगाइए। Was a song being sung by me? Again who was singing a song, आप इसका Passive Voice बनाइए। By whom a song was being sung by whom, ठीक है। तो बाय होम को आगे ले आइए, वॉज को आगे ले आइए और बाकी सेंटेंस वैसा का वैसा लिख दीजिए। तो by whom was a song being sung. Then exercise is given. The students of my class were making good progress. The peon was carrying out the orders. Uh, he was spending money uselessly. The child was not eating mangoes. The painter was making painting on the wall. And who was giving answers? Then uh, past perfect tense पर आते हैं। पास्ट परफेक्ट टेंस में है जो इसका आइडेंटिफिकेशन है कि हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ होता है। तो ये और भी ज़्यादा आसान है, हैज़ और हैव को नहीं छांटना है, सिंपली हैट ही लगाना है। I had sung a song. तो जो हमारा एक्टिव ऑब्जेक्ट है उसको हम पैसिव सब्जेक्ट बना देते हैं और हैड के साथ Passive Voice में क्या लग जाता है, been. A song had been sung by me. Negative में नॉट लगेगा, I had not sung a song. Passive में भी हैड बीन के बीच में नॉट लग जाएगा। A song had not been sung by me. Who had sung a song, again by whom had, है ना, बाय हुम को आगे ले आइए, हैड को आगे ले आइए और बाकी sentence as it is Passive Voice में लिख दीजिए।
The police has arrested the thief. यहाँ भी जो पुलिस है इसके पास अपना अथॉराइज्ड काम है कि वो थीफ को अरेस्ट करे, है ना, जो भी गलत काम कर रहे हैं उनको अरेस्ट करे। तो यहाँ हम बाई एजेंट लगा करके द पुलिस नहीं लिखेंगे। The police, the thief, the thief had been arrested. Okay, then exercise is given here. Exercise कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और परफेक्ट बनते रहिए। नेक्स्ट आता है simple future tense. I will sing a song. यहाँ विल या शैल का यूज़ होता है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहता है। सिंपल Passive Voice में will be और शैल बी का यूज़ होता है। वर्ब का थर्ड फॉर्म तो लगता ही लगता है ना। तो एक्टिव ऑब्जेक्ट जो है हमारा, इसको हम Passive सब्जेक्ट बना देते हैं। ए सॉन्ग, ए सॉन्ग के साथ विल लगेगा। A song will be sung by me. ठीक है, नेगेटिव सेंटेंस लेते हैं तो विल नॉट यहाँ भी लगेगा, विल या शैल नॉट यहाँ भी लगेगा, प्लस बी लगेगा, है ना। तो a song will not be sung by me. Sentence अगर इंट्रोगेटिव है तो अगेन आप लिखिए कि, अ, will I sing a song. तो यहाँ भी आप Passive Voice बनाइए और सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब को आगे लिख दीजिए। Who will sing a song, again आप सिंपल आप बना लीजिए a song will be sung by whom, और फिर ये आपका बनेगा by whom will a song be sung. Very simple है ना। नेक्स्ट आपका, आ, आपको एक्सरसाइज यहाँ पर दिया हुआ है। देन फ्यूचर परफेक्ट टेंस आता है। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस में, अ, पहचान इसका ये है कि विल हैव या शैल हैव का यूज़ होता है, और Passive Voice में विल हैव बीन इसके साथ बीन का यूज़ होता है। I will have sung a song, then, अ, जो हमारा एक्टिव ऑब्जेक्ट है इसको हम क्या बना देते हैं, एक्टिव ऑब्जेक्ट जो है इसको हम Passive सब्जेक्ट बना देते हैं। ए सॉन्ग विल हैव के साथ लग जाता है बीन, वर्ब का third form by me. A song will have been sung by me. I will not have sung a song, negative sentence है तो विल हैव के बाद नॉट लग जाता, सॉरी विल के बाद नॉट लग जाता है। A song will not have been sung by me. Interrogative है तो, अ, विल और शैल जो है आगे लगे होंगे। Passive Voice में भी आपको हेल्पिंग वर्ब को आगे लगाना है।
Will I have sung a song? Then will a song have been sung by me. यहाँ बीन सब में ऐड होगा। Who will have sung a song? Again simple sentence बना लीजिए और बाई हुम को आगे ले आइए, विल या शैल को आगे ले आइए, बाकी सेंटेंस एज इट इज़ लिख दीजिए। By whom will a song have been sung और by who will a song have been sung. ठीक, now exercise is also given here. Then this is all about the, uh, basics of passive voice, है ना, minded basics of passive voice. अभी बहुत कुछ बाकी है, जैसे Passive Voice का बनाना मॉडल के साथ, इम्पेरेटिव के साथ, डब्ल्यू एच क्वेश्चंस के साथ, इन्फिनिटिव के साथ, प्रीपोजिशन के साथ, यूनिक प्रीपोजिशन के साथ, डमी इट के साथ, डबल पैसिव एंड, अ, कुछ यूनिक टाइप के Passive Voice होते हैं। ये सब मैं आपके पास अगले वीडियो में लेकर के आऊँगी। तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, इसके लिए आप सब्सक्राइब का बटन दबाइए और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। बेल आइकन जैसे ही दबाएँगे, आपका जैसे ही नया वीडियो डलेगा तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, है ना। तो वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए। कोई भी डिफ़िकल्टी अगर हो रही है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए। Thanks for watching the video. Goodbye. Have a nice day.